हिंदू धर्म शास्त्रों में हर दिन किसी न किसी देवी या फिर देवता को समर्पित है। मंगलवार का दिन sankat mochan hanuman जी का दिन माना जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार शनिवार और मंगलवार के दिन हनुमान जी की सच्चे मन और पूरी श्रद्धा के साथ पूजा करने से बजरंगबली प्रसन्न होते हैं और व्यक्ति के सभी दुख दूर कर देते हैं। हनुमान जी प्रसन्न होकर भक्तों पर आने वाले हर दुख का नाश करते हैं। ज्योतिष शास्त्र में भी हनुमान जी के प्रसन्न होने करने और उनकी कृपा पाने के लिए कुछ उपायों का जिक्र किया गया है। बता दें कि अगर आप मंगलवार के दिन हनुमान जी के एक सौ आठ मंत्रों का जाप करते हैं तो अशुभ ग्रहों का प्रभाव धीरे धीरे खत्म होने लगता है। वहीं अगर कोई व्यक्ति कुंडली में शनि के साढ़े सती से परेशान है तो मंगलवार को इन एक सौ आठ नामों का जाप करने से व्यक्ति के सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। बताते चले कि आज तीन सितंबर मंगलवार के दिन चंद्रमा सिंह राशि में रहेंगे। अमावस्या समाप्त होने के बाद चंद्रमा अपनी ऊर्जा का बढ़ाने के लिए हर पल आगे बढ़ने के लिए प्रयास कर रहा है। चंद्रमा से संबंधित लोगों के मन में होगा मन होगा कि निराशा, लेकिन बता दें कि पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र और सिद्धि योग है। ज्योतिषाचार्य पंडित शशि शेखर त्रिपाठी से भी हम जाने हैं बारह राशियों के दैनिक राशिफल। बात करें अगर आज के मेष राशि की, तो इस राशि के लोग मन की शांति को प्रभावित न होने दें, क्योंकि खराब मूड के कारण आप काम को बीच में छोड़ने जैसी गलती कर सकते हैं। व्यापारी वर्ग के लिए यात्रा के योग बनेंगे। आर्थिक स्थिति में सुधार होने से आने वाले त्योहारों या अवसरों को मनाने की प्लानिंग करेंगे। सभी के साथ संबंध ठीक बने रहेंगे। युवा वर्ग समय और धन का सदुपयोग कर सके, नहीं तो आने वाला वक्त परेशानियों से भर सकता है। वृष राशि के लोगों के ऊपर काम का बोझ ज़्यादा हो सकता है। व्यापारी वर्ग सावधानी पूर्वक और व्यवहारिक रूप से विचार करने के बाद ही किसी डील या फिर अनुबंध के लिए हामी भरे। बात करें अगर हम तीसरे राशि की, तो वो है मिथुन राशि। इस राशि के लोग करियर क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए नया ज्ञान लेने का विचार बनाएंगे, जिसकी शुरुआत वो आज से ही कर सकते हैं। व्यापारी वर्ग उद्देश्यों पर ध्यान केंद्रित करते हुए कार्य करें। कपल्स के बीच तानातानी की स्थिति बन सकती है। ऐसे में साझेदारी साझ समझदारी से काम लेते हुए बातों को इग्नोर करें। कर्क राशि के लोग के लोगों के लिए अपने विचारों को प्रभावशाली ढंग से व्यक्त करने का प्रयास करें। आर्थिक मामलों में सतर्क रहना है। पढ़ाई में कुछ बाधाएं आ सकती हैं, इसीलिए एकाग्रता बनाए रखें। बात करें अगर हम सिंह राशि की, जो कि है पांचवी राशि, तो इस राशि के लोग लक्ष्य को ध्यान में रखकर काम करें। वरिष्ठ अधिकारियों और सहकर्मियों के साथ करियर में आगे बढ़ सकेंगे। व्यापारी वर्ग को आज के दिन अपने पड़ोसी व्यापारी के साथ कुछ चुनौतियों का सामना करना करना पड़ सकता है। बात करें अगर छठवीं राशि की, तो वो है कन्या राशि।
कन्या राशि के लोगों को कमियों का आकलन कर उस पर काम करने की ज़रूरत है, इसीलिए अपने लिए समय निकालना शुरू करें। व्यापारी वर्ग काम के कारण बेचैनी महसूस कर सकते हैं। बात करें सातवीं राशि की तो वह है तुला। इस राशि के लोग किए गए कार्यों की समीक्षा करके उसे और बेहतर बनाने के तरीके पर गौर करें। व्यापारी वर्ग प्राथमिकताओं पर ध्यान देते हुए अधूरी चीज़ों को पूरा करने की शुरुआत करें। बात करें अगर आठवीं राशि की तो वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोग पिछले कार्यों के परिणाम को सोचकर परेशान हो सकते हैं। पिछली गलतियों के कारण कॉन्फिडेंस भी लो हो सकता है, इसलिए पुरानी बातों से खुद को दूर रखें। व्यापारी वर्ग को किसी पुराने निवेश से मुनाफा होने की संभावना है। बात करें अगर धनु राशि की तो वह दसवीं राशि। इस राशि के लोग ऑफिस के सभी काम अच्छे से करें। साथ ही हम बात करें अगर व्यापारी वर्ग के निर्णय लेने की क्षमता मजबूत होगी। यात्राओं के कारण आज के दिन धन खर्च अधिक हो सकता है। बात करें ग्यारहवीं राशि की तो वो है मकर राशि। मकर राशि के जिन लोगों का आज इंटरव्यू है वो ड्रेसिंग सेंस का खास ध्यान दें। कारोबार में जिस काम को हाथ में लेंगे उसमें आपको मेहनत के अनुकूल भरपूर सफलता मिलेगी। बात करें कुंभ राशि की तो कार्य क्षेत्र में वरिष्ठों का दबाव के चलते इस राशि के लोगों को ओवरटाइम करना पड़ सकता है। साथ ही तनाव का सामना भी करना पड़ सकता है। साथ ही मामले दिन में अच्छे रहेंगे और अपेक्षित मुनाफा होने की प्रबल प्रबल संभावना है। बात करें अगर मीन राशि की तो मीन राशि के लोगों का कार्यकाल का माहौल बढ़िया बना रहेगा और ग्राहकों के साथ विवादों के कारण भी व्यवसाय में सम, समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। वैसे आपकी कौन सी राशि हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपका दिन कैसा है हमें ये भी बताएं। ऐसी तमाम वैरायटी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे NEXT nine SPIRITUAL.